जय श्री राम मेरे कर्क राशि के प्यारे जातक जातिका, मैं हूं आपके साथ आपका अपना Acharya Raj Mishra. कैसा रहेगा नवंबर आपके लिए, कौन सी तारीखें किस प्रकार की होंगी आपके लिए, क्या क्या इंपॉर्टेंट है नवंबर में, इन सभी विषय पर चर्चा करेंगे। प्रेम के लिए क्या होगा, धन के लिए क्या होगा, नौकरी के लिए क्या होगा, व्यापार के लिए क्या होगा, कौन कौन सी तिथियां वो इंपॉर्टेंट हैं जो आपके आर्थिक परिस्थिति को बेहतर करेंगी, आपकी नौकरी के क्षेत्र को बेहतर करेंगे, आपके प्रोफेशनल लाइफ को बेहतर करेंगे। तो इन सभी विषयों पर विस्तार से मुझे लगता है कि आज चर्चा करने की आवश्यकता है। राशि कर्क के लिए सो प्लैनेटरी पोजीशन क्या होगी? केतु शुक्र आपके थर्ड हाउस में गोचर कर रहे होंगे, सूर्य बुध और मंगल आपके फोर्थ हाउस में गोचर करेंगे, गुरु आपके टेंथ हाउस में गोचर करेंगे, राहु आपके नाइन्थ हाउस में गोचर करेंगे, शनि एट्थ हाउस के अंतर्गत गोचर करेंगे। सो कैसे प्रारंभ होगा आपका नवंबर का महीना? नवंबर में पहली तारीख जो है वो है करवा चौथ की, कर्क चतुर्थी पहले दिन से प्रारंभ हो रहा है। दीपावली में आपके लिए कुछ खास है मानस ज्योतिष संस्थान के द्वारा, तो कार्यक्रम को सुनिएगा सावधानी के साथ। हम दीपावली में आपके लिए क्या कर रहे हैं इस पर भी आपको खास जानकारी देंगे, कैसे आप अपनी दीपावली को बहुत सुंदर बना सकते हैं। नवंबर में दीपावली भी है, सो कैसे इसको बहुत सुंदर बना सकते हैं इस बारे में भी इस कार्यक्रम में आपको विशेष जानकारी हमारे द्वारा प्राप्त होगी। तो ये सब जानकारियां आप इस कार्यक्रम में प्राप्त कर पाएंगे। सो सबसे पहले कर्क राशि के लिए एक तारीख, दो तारीख और तीन तारीख, ये तीन दिन महीने के किस प्रकार व्यतीत होने वाले हैं। इन तीन दिनों में विदेश यात्रा के संयोग आपके बनने के योग हैं। विदेश यात्रा के संयोग आपके बनने के योग हैं। इन तीन दिनों में भाग दौड़ अत्यधिक रहेगी। ये तीन दिन मुझे खैर विदेश यात्रा को छोड़ दिया जाए तो बाकी चीजों को लेकर के थोड़ा सा अनुकूल नहीं दिख रहे हैं। स्वास्थ्य ढीला रहे और उसके साथ धन का व्यय हो, हॉस्पिटल्स के चक्कर लगाने पड़े, इस प्रकार से ये तीन दिन स्टार्टिंग के दिख रहे हैं। स्टार्टिंग के तीन दिन थोड़े प्रॉब्लमैटिक दिखते हैं, बट चार, पांच और छह ये दिन आपके लिए गजब के होंगे। ये दिन आपके लिए बहुत शानदार होंगे। चार तारीख, पांच तारीख और छह तारीख, इन दिनों में स्वास्थ्य अच्छा रहेगा, तरोताजा रहेंगे, अच्छे लोगों से मुलाकात होगी, मैरिज से रिलेटेड कार्य होंगे, विवाह से रिलेटेड कार्य होंगे, विवाह से रिलेटेड बात होगी, जीवन साथी से मुलाकात होगी। इस प्रकार की परिस्थितियां आपकी कुंडली के अंतर्गत नजर आ रही है। चार, पांच और छह ये दिन आपके लिए बहुत शानदार रहने वाले हैं। खास करके जिनकी उम्र पैंतीस से लेकर के और अड़तीस वर्ष के बीच में है, आपके लिए इन दिनों में कुछ ऐसे समाचार आने वाले हैं जो आपके जीवन में खुशियां भर देंगे पूरी तरह से, ऐसी परिस्थिति होने वाली है। अब सात आठ दो दिन जो है, इस दिन में क्या होने वाला है? इन दिनों में परिवार में मांगलिक कार्य का आयोजन होने वाला है। आप परिवार के साथ समय व्यतीत करने वाले हैं या करने वाली हैं। धन का आगमन होने वाला है। कहीं से पैसा रुका हुआ था, किसी को दिया हुआ था, कर्ज प्राप्त करना चाहते थे, लॉटरी सट्टा इत्यादि में पैसा लगाते हैं, तो इन दिनों में ये सारे कार्य आपके जरूर होने वाले हैं, इसको ध्यान रखिएगा। धन से रिलेटेड कार्य के लिए सात और आठ सबसे बेहतरीन रहने वाला है। नौ, दस और ग्यारह आत्मविश्वास बढ़ेगा। यात्राएं, प्रादेशिक यात्राएं, विदेश यात्रा की बात नहीं कर रहा हूं, प्रादेशिक यात्राएं होने वाली हैं। भाई बहनों के साथ मुलाकात होने वाली है। तो नौ, दस, ग्यारह इस प्रकार बीतेगा, लेकिन ग्यारह, बारह और तेरह ये दिन बड़े मजेदार हैं आपके जीवन के लिए। ये, ये दिन जो हैं वो आनंद देने वाले दिन हैं। इन दिनों में खास करके आपके साथ जो होने वाला है, आप जिससे चाहते हैं या चाहती हैं, जो दिल के बहुत करीब हैं, उनके साथ आपके मुलाकात होने हैं। प्रॉपर्टी खरीदना चाह रहे थे, बेचना चाह रहे थे या चाह रही थी, तो प्रॉपर्टी खरीदने और बेचने का जो संयोग है, प्रॉपर्टी से रिलेटेड कार्य होंगे। जिनको दिल से चाहते हैं उनसे मुलाकात होगी। वाहन से रिलेटेड कार्य होंगे और जीवन में सुख प्राप्त होगा। अगर हम बात करते हैं उसके बाद चौदह और पंद्रह को, तो संतान, विद्या और एजुकेशन से रिलेटेड कार्य होंगे। इन्हीं चीजों को लेकर के आपकी व्यस्तता रहेगी, इन्हीं चीजों को लेकर के आपका चिंतन बना रहेगा। स्पेशली अगर हम बात कर रहे हैं पच्चीस और छब्बीस तारीख, नोट कर लीजिए साहब, पच्चीस और छब्बीस तारीख आपके लाइफ के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होंगे इस महीने के। पच्चीस और छब्बीस तारीख में प्रोफेशन से रिलेटेड जितने कार्य हैं, इस दिन नौकरी प्राप्त होने का योग है, नौकरी में प्रमोशन का योग है, मन चाहे ट्रांसफर का योग है, सीनियर लोगों की तरफ से अप्रिसिएशन इत्यादि मिले इस प्रकार का योग है। तो बिजनेस बढ़े, नए बिजनेस का योग बने, यानी प्रोफेशनल कार्य के लिए इन दिनों में ही प्रयास कीजिएगा और इन दिनों में आपके प्रोफेशनल कार्य निश्चित रूप से होंगे भी जरूर। सो आप जानते हैं कि क्योंकि छोटा समय होता है, बहुत सारी बातें करना संभव नहीं होता है। अच्छा, हम सभी लोग ये चाहते हैं कि हमारे घर में भगवान गणेश, माता लक्ष्मी का आशीर्वाद सदैव बना रहे, कुबेर हमारे भंडार की सुरक्षा करते रहें, लक्ष्मी जी धन बरसाती रहें और गणेश जी सद्बुद्धि प्रदान करते रहें, विघ्नों को दूर करते रहें। तो इन तीनों की कृपा को प्राप्त कराने के लिए इस बार गणेश, लक्ष्मी और कुबेर बीसा यंत्र, वो भी भोजपत्र पर अंकित करके वैदिक स्याही से अंकित करके और उनकी प्राण प्रतिष्ठा इन तीनों देवताओं का तेज उसमें समाहित करके मानस ज्योतिष संस्थान प्रदान कराने जा रहा है आपको। यदि आप भी चाहते हैं कि वर्ष भर माता लक्ष्मी और भगवान गणेश की कृपा हमारे घर पर बरसती रहे तो नंबर है, आप कॉल कर सकते हैं और प्राप्त कर सकते हैं अपने परिवार के लिए ये सुंदर बीसा यंत्र। भगवान आपको सुखी रखें, यही शुभकामना। रात को 9 बजे, दोपहर को 12 बजे मेरे साथ लाइव जुड़िए। बाकी बात करना चाहते हैं, नंबर है, कमेंट लाइक शेयर तो आप जरूर करेंगे ही, ये मेरी आपसे प्रार्थना है। जय श्री राम, बहुत धन्यवाद।